हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में Career Bhai में। दोस्तों आज बात कर रहे हैं कि Stanford University के अंदर जो है वो आपको कौन से कौन से ऐसे कोर्सेस मिलते हैं जो कि पूरी तरीके से ऑनलाइन और फ्री हैं। तो दोस्तों ये कोर्सेज जो है वो आपके करियर के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा आपके काम के हो सकते हैं। हालांकि Stanford University की तरफ से बहुत सारे free courses ऑफर किए जाते हैं, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैंने 10 ऐसे कोर्सेज को कंपाइल किया है जो कि स्पेसिफिकली आपके करियर के लिहाज से जो है वो काफ़ी बेहतरीन हो सकते हैं। उसमें भी अगर और छोटा मैं बताना चाहूँ तो यहाँ पर जो लोग कंप्यूटर इंजीनियरिंग के अंदर हैं या डाटा साइंस के अंदर हैं या जिनको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग ऐसी चीज़ों में इंटरेस्ट है, उनके लिए कुछ कोर्सेज इसमें से बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन हैं। तो ये कोर्सेज जनरली जो है वो यहाँ पर Stanford University किसी के साथ पार्टनरशिप में चलाती है, लेकिन अंत में आपको जो सर्टिफिकेशन मिलेगा वो Stanford University का ही होने वाला है। हालांकि इसके अंदर भी एक कैच ज़रूर है जो कि मैं वीडियो के अंत में बताऊंगा आपको, इसकी वजह से वीडियो ज़रूर अंत तक देखिए, वरना आप जो और एक चीज़ है इंपॉर्टेंट वो मिस कर जाएंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको ऐसे ही अलग-अलग कोर्सेज के बारे में जानना है, अलग-अलग जगहों पर जाकर के काम करने के बारे में जानना है, अलग-अलग फील्ड्स की जानकारी चाहिए, तो ये सारी चीज़ें आपको एक ही इसी चैनल के ऊपर देखने को मिल जाएंगी। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पहला जो कोर्स हमारे पास आता है वो आता है मशीन लर्निंग का। तो ये कोर्स जो है वो कोर्सेरा और Stanford University इन दोनों के जो है वो कोलैबोरेशन में डेवलप किया गया है। और यहाँ पर एंड्रयू एन जी नाम के प्रोफेसर हैं जो कि इस पूरे कोर्स को कंडक्ट करने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, मशीन लर्निंग जो है वो आज के युग में बहुत ही ज़्यादा अब फलने फूलने लगा है, क्योंकि बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ में मशीन लर्निंग का इस्तेमाल किया जा रहा है। स्पेशली जो ऑटोमोबाइल सेक्टर है, यहाँ पर भी मशीन लर्निंग का बहुत इस्तेमाल किया जा रहा है। यहाँ पर गाड़ी के मैन्युफैक्चरिंग के लिए भी और गाड़ी के अंदर जो सिस्टम्स दी जा रही हैं आजकल की बहुत स्मार्ट सिस्टम्स आ रही हैं, उनके अंदर भी मशीन लर्निंग का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। एक बड़ा मिसकंसेप्शन ये है कि मशीन लर्निंग अगर आपको सीखना है तो आपका मैथ्स जो है वो एक्स्ट्रॉर्डनरी चाहिए, ब्रिलियंट चाहिए। तो ऐसा नहीं है, मैथ्स बहुत ब्रिलियंट चाहिए और केवल ब्रिलियंट लोग ही इसको सीख पाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, मैथ्स की आपको नैक होनी चाहिए, मैथ्स की आपको जो है वो एक पहचान अच्छी होनी चाहिए, आपको उसका लाइकिंग होना चाहिए और फिर you are good to go. और साथ ही साथ जो मैथमेटिक्स के फंडामेंटल्स हैं, कुछ प्रिंसिपल्स हैं, उनको भी आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से मेमोराइज कर लेना है या वो आपको आने चाहिए। तीसरी बात यह है कि इसके अंदर पेशेंस लगता है। ये बड़े ही आसानी से ऐसे चुटकी बजाकर आने वाली चीज़ नहीं है, इसमें बहुत पेशेंस रख करके उसको एक एक बारीक चीज़ को सीखना पड़ता है। ये कोर्स की लेंथ जो है वो मीडियम है, तकरीबन फिफ्टी फोर आवर्स लगते हैं इस पूरे कोर्स को कंप्लीट करने के लिए। तो ये फिफ्टी फोर आवर्स जो है वो आप अपने हिसाब से कंप्लीट कर सकते हैं। तो आप चाहें तो दिन के बारह घंटे पढ़ाई करके इसको जल्दी भी ख़त्म कर सकते हैं, या दिन के तीन घंटे, छः घंटे, आठ घंटे काम करके इसको थोड़ा सा लंबा भी बना सकते हैं। ये सारे कोर्सेज जो हैं इनका फ़ायदा ये है कि ये सारे सेल्फ पेस्ड लर्निंग को सपोर्ट करते हैं, यानी कि आप आपके हिसाब से यहाँ पर पढ़ सकते हैं, जितनी बार चाहें उत, उतनी बार आप उस लेसन को पढ़ सकते हैं। कुछ अगर डाउट्स है तो उसको भी पूछ सकते हैं और अपने हिसाब से पढ़ते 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 आगे तक जा सकते हैं। इसके बाद आता है इंट्रोडक्शन टू मैथमेटिकल थिंकिंग। ये जो कोर्स है वो डॉक्टर केनेथ देवलिन की तरफ से जो है वो कंडक्ट किया जाता है। तो दोस्तों इस कोर्स की अपनी एक खासियत है। हाँ, ये कोर्स जो है वो जिन लोगों का मैथमेटिक्स स्कूल के दिनों में बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन था उन लोगों को भी आगे चलकर थोड़ा सा चैलेंजिंग हो सकता है, लेकिन इनके जो प्रोफेसर है केनेथ डेवलिन, डॉक्टर केनेथ डेवलिन, तो ये बहुत ही ज़्यादा उनके स्टडी मटेरियल्स जो है वो बहुत क्लियर कट होते हैं और उनकी टीचिंग टेक्निक्स जो है वो बहुत ही ज़्यादा एडवांस लेवल की है और बहुत ज़्यादा ईजी टू अंडरस्टैंड है, जिसकी वजह से ये अंडरस्टैंडिंग तो ईजी होगा लेकिन कंप्लीट करने में थोड़ा सा चैलेंजिंग हो सकता है। और दूसरी बात यह है कि बाकी के जो कोर्सेस हैं मैथमेटिक्स के उनके हिसाब से जो है वो ये कोर्स बहुत ही अलग है। इनकी बेसिक टैगलाइन ही यही है, think out of the box. तो think out of the box यानी कि ये अलग ही तरीके से आपको पढ़ाते हैं, किसी भी कन्वेंशनल तरीके से नहीं पढ़ाया जाता है। ये कोर्स का सिलेबस जो है वो तकरीबन 40 घंटे लगते हैं इसको कंप्लीट करने के लिए। एंड अगेन ये भी एक सेल्फ पेस लर्निंग को सपोर्ट करता है, तो जैसे जैसे आप चाहें वैसे वैसे इसको आगे आगे पढ़ते जा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों और एक कोर्स है जो कि राइटर्स के लिए, जो टेक्निकल राइटर्स हैं उनके लिए बहुत बढ़िया है, वो है राइटिंग इन साइंसेस। तो राइटिंग इन साइंसेस जो कोर्स है वो डॉक्टर क्रिस्टिन सैनानी की तरफ से कंडक्ट किया जाता है और इसके अंदर जो है वो आपको बेसिक सिखाए जाते हैं, क्योंकि क्या है, लोग साइंटिफिक आर्टिकल्स लिखना चाहते हैं या टेक्निकल चीज़ें लिखना चाहते हैं, उनको इस आर्ट के साथ साथ ही टेक्निकल नॉलेज, साइंटिफिक नॉलेज होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर बेसिकली आपको सिखाया जाता है कि कैसे आपके आर्टिकल को आप शेप देंगे। आप कोई अगर साइंटिफिक आर्टिकल लिख रहे हैं तो उसके कौन से स्टांजा में, कौन से पैराग्राफ में कौन सी चीज़ें डालनी होंगी आपको, कि कैसे फैक्ट्स एंड फिगर्स को कैसे आपके कंटेंट के अंदर मर्ज करना है, क्या किस तरीके के फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने रखने हैं, उनको प्रेजेंट कैसे करना है, साइंटिफिक आर्टिकल लिखते वक्त आपकी लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए, उसका प्रेजेंटेशन कैसा होना चाहिए, ये सब कुछ जो है वो यहाँ पर प्रोफेशनली सिखाया जाता है। तो जो लोग यहाँ पर राइटिंग के फील्ड में है, कंटेंट राइटिंग वगैरह के फील्ड में है, टेक्निकल राइटिंग के फील्ड में है, उनके लिए एक बहुत ही बेहतरीन कोर्स ये साबित हो सकता है। ये कोर्स भी एक मीडियम लेंथ कोर्स है, इसको भी कंप्लीट करने के लिए थर्टी आवर्स का समय लगता है। इसके बाद दोस्तों आता है एक हल्का फुल्का कोर्स। तो ये कोर्स जो है वो कहीं पर भी ऐसे मशीन लर्निंग या हम कहें कि एल्गोरिदम्स ऐसी किसी भी चीज़ से रिलेटेड नहीं है। ये कोर्स मैंने स्पेशली इस लिस्ट पर रखा है क्योंकि ये कोर्स जनरल कोई भी आदमी कर सकता है और इसका उसको अपने डे टू डे लाइफ में बहुत इस्तेमाल हो सकता है। तो ये कोर्स है Stanford introduction to health and food. तो ये कोर्स जो है वो कंडक्ट किया जाता है प्रोफेसर माया एडम से। तो ये कोर्स जो है इसके अंदर आपको बताया जाता है कि फूड लेबल्स को कैसे पढ़ा जाए, कौन से अच्छे हेल्दी प्रोडक्ट्स हैं उनके अंदर के इंग्रेडिएंट्स जैसे हैं वो कैसे पढ़े जाए, क्योंकि कई बार इंग्रेडिएंट्स के जो है वो केवल कोड नेम्स जो हैं वो लिखे जाते हैं पैकेट के ऊपर, तो उनको भी कैसे पढ़ा जाए। ग्रोसरी जब आप खरीदने जाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी ऑप्शंस को कैसे चूज़ किया जाए, आप अपने डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी चीज़ों को कैसे ला सकते हैं और उससे आपकी ओवरऑल हेल्थ जो है उसको कैसे मेंटेन रख सकते हैं। तो ये कोर्स जो है केवल पाँच घंटे का है, कोई भी व्यक्ति जो है वो एक दिन के अंदर इसको कंप्लीट कर सकता है। लेकिन इसके सिर्फ पाँच घंटे के कोर्स होने पर मत जाइए, इसके अंदर बहुत बढ़िया इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको मिलने वाली है, जो कि आप एक्चुअली आपके डे टू डे लाइफ में इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगला जो कोर्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो कोर्स जो लोग कंप्यूटर साइंस के फील्ड में जाना चाहते हैं उन्होंने करना ही करना चाहिए। बहुत बढ़िया कोर्स है। कोर्स का नाम है कंप्यूटर साइंस 101, यानी कि कंप्यूटर साइंस 101 ये उस कोर्स का नाम है। और ये कोर्स जो है वो एडेक्स और Stanford University ये मिलजुल करके इस कोर्स को चलाते हैं और ये एक लॉन्ग टर्म कोर्स है, लेकिन इसका फ़ायदा ये है कि ये पूरी तरीके से आपको यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर देता है कंप्यूटर साइंस के साथ। तो एकदम फ्रॉम स्क्रैच ये लोग शुरू करते हैं कि कंप्यूटर साइंस है क्या, इसके अंदर कौन सी चीज़ें आती हैं, इनके कॉन्सेप्ट्स क्या हैं, और हायर लेवल पर भी थोड़ा सा ये जाते हैं आज के ज़माने में किस तरीके से कंप्यूटर साइंस का इस्तेमाल हो रहा है वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें। ये कोर्स जो है वो कंप्लीट करने के लिए आपको थोड़ा ज़्यादा वक्त देना पड़ेगा, तकरीबन छः हफ्ते तक ये कोर्स जो है वो चलता रहता है और उसके बाद आप फाइनली इस कोर्स को कंप्लीट करते हैं। तो ये कोर्स जो है वो करने के बाद अब अगर आप यहाँ पर जाते हैं, कंप्यूटर साइंस के फील्ड में जाते हैं, तो बहुत आपको हेल्प हो सकती है और आपकी सीवी के लिए भी ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन बन जाएगी, आपकी सीवी में अचानक वज़न बढ़ जाएगा। दोस्तों अगला जो कोर्स है वो है क्रिप्टोग्राफी। तो क्रिप्टोग्राफी ये जो कोर्स है वो डॉक्टर डैन बोनेह की तरफ से ये कोर्स जो है वो पूरा कंडक्ट किया जाता है और ये भी एक शॉर्ट ड्यूरेशन का कोर्स है। इसको कंप्लीट करने के लिए 20 घंटे का समय लगता है। लेकिन ये कोर्स जो है वो जो लोग यहाँ पर एथिकल हैकिंग में जाना चाहते हैं या जिनको इस सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है उनके लिए है। तो इस कोर्स में होता क्या है मैं आपको बता देता हूँ कि आज के डिजिटल युग में जो है वो हम बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे ट्रांजैक्शंस ऑनलाइन करते हैं, हमारे बहुत सारी जगहों पर अकाउंट्स हैं, हमारी पर्सनल से भी ज़्यादा पर्सनल जो इन्फॉर्मेशन है वो वहाँ पर सेव हो रही है, हमारे जो सारे मैसेजेस हैं वो ट्रांसमिट हो रहे हैं। तो ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है आपकी वो जहाँ जहाँ पर स्टोर की जाती हैं वो कैसे स्टोर की जाती हैं और डे टू डे लाइफ में अगर आप गलती से भी कोई नॉन ट्रस्टेड साइट्स पर जाते हैं और वहाँ पर अपना पर्सनल डेटा दे बैठते हैं तो वो कितना ज़्यादा आपके लिए वल्नरेबल आप साबित हो सकते हैं किसी भी तरीके के फ्रॉड के लिए। इसके ऊपर ये पूरा जो कोर्स है वो बेस्ड है। ये आपको बताते हैं कि कैसे बड़ी-बड़ी वेबसाइट जो है वो आपका डेटा यहाँ पर सिक्योर करने के लिए कौन से तरीके के मैकेनिज्म्स का इस्तेमाल करती हैं और ये कितने ज़्यादा इंट्रिकेट होते हैं, कितने ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं और आप अपने खुद के डेटा को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर सेफ एंड सिक्योर कैसे रखेंगे, इसके बारे में ये पूरा कोर्स आपको जानकारी देता है। हालांकि ये कोर्स जो है वो ऐसे ही जो लोग कैजुअली जा रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर जो मैथमेटिकल टर्मिनोलॉजी है वो थोड़ी सी हैवी है, क्योंकि इस पूरे फील्ड के अंदर जो है वो यहाँ पर मैसेजेस हो गया या कोई भी इंफॉर्मेशन हो गई वो इनक्रिप्टेड वगैरह होती है, तो इसके अंदर मैथमेटिकल टर्मिनोलॉजी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, क्योंकि ये पूरा जो डाटा है वो एक न्यूमेरिकल फॉर्मेट में सेव किया जाता है। तो ये समझ पाने के लिए मैथमेटिक्स का ज्ञान थोड़ा सा अच्छा होना ज़रूरी है। इसके बाद दोस्तों एडेक्स और Stanford University की तरफ से चलाया जाने वाला एक और कोर्स हमारे पास आता है। तो एडेक्स का नाम मैं स्पेशली इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि बाकी के जो सारे कोर्सेस हैं वो कोर्सेरा और Stanford University कोलैबोरेशन में चलाते हैं और कुछ-कुछ ऐसे कोर्सेस हैं जो एडेक्स और Stanford University कोलैबोरेशन में चलाते हैं। तो रिलेशनल डाटाबेसेस एंड एसक्यूएल ये और एक ऐसा ही कोर्स है, ऑनलाइन free course, जो कि एडेक्स और Stanford University मिलजुल कर चलाते हैं। तो जो लोग आगे चलकर डाटा साइंस की फील्ड में जाना चाहते हैं उनके लिए ये कोर्स जो है वो बहुत बढ़िया और हेल्पफुल साबित हो सकता है। तो दोस्तों डाटाबेसेस जो है वो हमारे हर तरफ है। आजकल के जो आपको एल्गोरिदम्स हैं उनके अंदर भी डाटाबेसेस का ही इस्तेमाल होता है। आपको जो रिलेवेंट एड्स आती है उसके लिए भी डाटाबेसेस का इस्तेमाल होता है। तो ये डाटाबेसेस जो है वो हर तरफ है। जैसा कि मैंने पहले कहा कि डाटा साइंस में जो लोग जाना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही बेहतरीन ये कोर्स है और ऐसी भी बात नहीं है कि अभी-अभी शुरू हुआ है। ये कोर्स 2011 से चालू है और इनके कुछ पॉपुलर कोर्सेज में से एक है। अगला है दोस्तों मैसिव डाटा माइनिंग। तो मैसिव डाटा माइनिंग भी जो लोग यहाँ पर डाटा साइंस में हैं, डाटा रिसर्च में हैं, डाटा एनालिटिक्स में हैं, उनके लिए ये चीज़ जो है वो बहुत बढ़िया है।
तो इसके लिए थोड़ी बहुत आपको बैकग्राउंड कंप्यूटर साइंस की भी होनी चाहिए और मैथमेटिकल नॉलेज भी होना चाहिए, क्योंकि ये कोर्स पर्टिकुलरली चैलेंजिंग हो सकता है, क्योंकि ये जो मैसिव डाटा माइनिंग है इसके अंदर मेहनत भी ज़्यादा करनी पड़ती है, लेकिन उसके बाद आपको बहुत बड़ा डाटा जो है वो हाथ लगता है और उसके हिसाब से फिर आप आपके प्रोडक्ट्स को जो है वो कंपनी को सजेस्ट कर सकते हैं कि कहाँ पर बेचने चाहिए और कहाँ पर किस तरीके के इंटरेस्ट वाले लोग हैं वगैरह, ये सारी चीज़ें। इसके बाद आता है दोस्तों एक कोर्स का नाम जिसका नाम है नैनो एट स्टैनफोर्ड। तो ये कोर्स जो है वो स्पेसिफिकली Stanford University के अंदर जो बच्चे आगे चलकर नैनो फैब्रिकेशन सीखना चाहते हैं उनके लिए थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर डिज़ाइन किया गया है, क्योंकि उन्हीं के यूनिवर्सिटी के अंदर जिस तरीके के इक्विपमेंट्स हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए इस कोर्स को उन्होंने डिज़ाइन किया हुआ है। तो नैनो फैब्रिकेशंस जो है वो आगे चलकर रिसर्च में बहुत ज़्यादा काम आते हैं, स्पेशली मेडिकल रिसर्च के अंदर। तो जो लोग इस तरीके का काम आगे चलकर करना चाहते हैं उनके लिए ये कोर्स ज़रूर मायने रख सकता है, ज़रूर काम का हो सकता है, क्योंकि नैनो साइंस और नैनो फैब्रिकेशन जो है it is the technology of future. आने वाले समय में हमारे पास नैनो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, नैनो फैब्रिकेशन का इस्तेमाल करके कई सारी मेडिकल ऑपरेशंस जो है वो कंडक्ट किए जाने वाले हैं, कई सारे इलाजों के अंदर इसका इस्तेमाल होने वाला है। तो इसकी वजह से ये एक ब्लूमिंग इंडस्ट्री है, इसके अंदर अगर आप जाना चाहते हैं तो ये आपका पहला बेबी स्टेप हो सकता है। अगला जो कोर्स है उसका नाम थोड़ा सा बड़ा है, divide and conquer sorting and searching and randomise algorithms, ये उस कोर्स का नाम है। ये कोर्स जो है वो कंप्लीट करने के लिए तकरीबन तेरह घंटे का समय लगता है। तो एल्गोरिदम्स कैसे चलते हैं और यहाँ पर कैसे उसका डाटा कलेक्ट किया जाता है वगैरह ऐसी सारी चीज़ों के ऊपर ये कोर्स पूरा बेस्ड है। तो बड़ी-बड़ी कंपनियाँ होती हैं जैसे कि फेसबुक, यूट्यूब, गूगल, ऐसी कंपनियाँ एल्गोरिदम्स का इस्तेमाल करती हैं और उन एल्गोरिदम्स के दम पर आपको जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा relevant videos, relevant ads, relevant post देखने को मिलते हैं। तो ये एल्गोरिदम्स काम कैसे करते हैं इसके बारे में ये कोर्स आपको पूरा बताता है। लेकिन इसके अंदर भी आपको एक थोड़े से हायर लेवल का मैथमेटिक्स पहले से आना चाहिए, तभी आप इस कोर्स में जो है वो एक्सेल कर पाएंगे, क्योंकि इस कोर्स जहाँ से ये कोर्स शुरू होता है वहाँ पर मैथमेटिक्स जो है वो थोड़ी सी हायर लेवल से ही शुरू होती है। वो बेसिक चीज़ें नहीं सिखाते हैं, वो ये अज्यूम कर रहे हैं कि आपका मैथमेटिक्स जो है वो थोड़ा स्ट्रांग है। तो दोस्तों ये कुछ कोर्सेस हैं जो कि Stanford University के अंदर फ्री में यहाँ पर ऑफर किए जाते हैं। इसके अलावा भी कई सारे कोर्सेस हैं जिनके लिए आपको अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप उनके ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जा कर के उसको देख सकते हैं। लेकिन ये कुछ कोर्सेस मैंने इसलिए निकाले थे जो कि आपके डे टू डे लाइफ में भी इस्तेमाल हो सकते हैं, आप उनको अप्लाई कर सकते हैं, या जो लोग प्रोफेशनली उस फील्ड में जाना चाहते हैं, किसी स्पेसिफिक फील्ड में जाना चाहते हैं, उनके लिए ये कोर्सेज जो है वो बहुत काम के हो सकते हैं। इसकी वजह से इनको मैंने अपनी लिस्ट पे रखा हुआ था। तो अब दोस्तों जो चीज़ मैंने वीडियो की शुरुआत में कही थी कि there is a catch, कि ये कोर्सेस आप बेशक फ्री में कंप्लीट कर सकते हैं, अपने हिसाब से पढ़ाई करके उसको कंप्लीट कर सकते हैं, लेकिन इसका अगर आपको सर्टिफिकेशन चाहिए तो उसकी फ़ीस आपको देनी पड़ती है। थोड़ी बहुत फीस जो है वो दे करके आप इसका सर्टिफिकेशन जो है वो पा सकते हैं। तो आपने अगर मेरा दूसरा वीडियो देखा है तो मैंने Harvard University के अंदर जो कोर्सेस ऑफर किए जा रहे हैं फ्री में, उसके बारे में भी मैंने वीडियो बना करके रखा है। तो उनकी भी सेम चीज़ है कि अगर आपको सर्टिफिकेशन उनका चाहिए तो आपको पैसे देने पड़ते हैं और जनरली ये पैसे जो है वो हंड्रेड डॉलर से लेकर के टू हंड्रेड डॉलर्स के बीच में रहते हैं। तो जो हाईएस्ट मैंने खुद पढ़ा था वो one hundred and thirty nine dollars था, यानी कि तकरीबन साढ़े दस हज़ार रुपये। तो फिर भी मैं कहूँगा कि वर्थ है। स्टैनफोर्ड या मैं कहूँ कि हार्वर्ड जैसी यूनिवर्सिटीज़ का अगर आपके पास सर्टिफिकेशन मिल रहा है तो ये आपके सीवी के लिए बहुत ही ज़्यादा वेटेज ऐड करने वाला है। ये ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि पूरे वर्ल्ड में रिकग्नाइज्ड है और रेप्यूटेड हैं। इनकी तरफ से अगर आपको सर्टिफिकेशन मिला हुआ है तो ज़रूर जॉब पाते वक्त आपका कंसिडरेशन ज़्यादा किया जाएगा। हालांकि अगर आप यहाँ पर सर्टिफिकेशन नहीं भी लेते हैं तो भी जो भी आपने कुछ उस कोर्स में सीखा है वो ज्ञान आपसे कोई नहीं छीन सकता है। आप ये बता सकते हैं कि उनका कोर्स मैंने कंप्लीट किया हुआ है, लेकिन सर्टिफिकेशन के लिए यहाँ पर जो है वो फीस ज़्यादा थी, जिसकी वजह से मैंने सर्टिफिकेट उनका नहीं लिया है, लेकिन उनका जो ये ये सिलेबस है इसके ऊपर मैंने पूरी पढ़ाई की है, उसकी एग्जामिनेशन भी दी है और मैं इसमें पास भी हो रखा हूँ। आप चाहे तो जो सवाल चाहे वो पूछ सकते हैं और मैं उसका सही सही जवाब दूंगा। तो भले ही आपके पास वो सर्टिफिकेट नहीं है, लेकिन ज्ञान ज़रूर है, आप उसके दम पर भी ज़रूर एक्सेल कर सकते हैं। और खैर नॉलेज तो आपको मिलेगा ही, भले ही आप उस इंडस्ट्री में नहीं जाना चाहते हैं, लेकिन आपको उसके बारे में जानकारी चाहिए, आप उसके अंदर इंटरेस्टेड है तो ज़रूर आपको उसकी जानकारी भी मिल जाएगी। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर कर देना।